आज का हमारा टॉपिक है ट्रांसक्रिप्शन इन prokaryotes. इससे पहले हम लोगों ने ट्रांसक्रिप्शन के प्रोसेस को बहुत ही सिंपली ढंग से समझा है। तो अगर आपने मेरा वो वाला वीडियो नहीं देखा है, जस्ट इसके, जस्ट इसके पहले वाला वीडियो, तो पहले आप उस वीडियो को देखना। उसमें मैंने आपको बताया है कि ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस होता क्या है, प्रमोटर, टर्मिनेटर, स्ट्रक्चरल जीन क्या होते हैं, template strand and coding strand क्या होता है। साथ ही साथ में उसमें मैंने आपको बताया था कि पॉलीसिस्ट्रॉनिक एंड मोनोसिस्ट्रॉनिक क्या होता है, ठीक है, और एक्सॉन और इंट्रॉन क्या होते हैं। तो इन सब बातों को आपको ट्रांसक्रिप्शन इन prokaryotes को समझने के लिए उस वीडियो प्रीवियस वीडियो को देखना बहुत ज़रूरी है। तो आज हम बात करते हैं ट्रांसक्रिप्शन इन prokaryotes में कि किस तरह से ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस जितने भी सारे प्रोकैरियोटिक जीव है उसमें टेक प्लेस करता है। और अगर आपको कुछ भी कंफ्यूजन है तो कल स्कूल में उसको क्लास के दौरान मैं उसको आपको क्लियर कर दूंगी, लेकिन इस वीडियो को या इसके बाद भी मैं एक वीडियो को दूंगी, that means transcription in eukaryotic को भी मैं आज ही कवर पूरा करूंगी। तो in bacteria there are three major type of RNA. कौन कौन से आरएनए होते हैं? M R N A, messenger R N A, T R N A, transfer R N A and R R N A, मतलब राइबोसोमल आरएनए। बैक्टीरिया में तीन तरह के आरएनए देखने को मिलते हैं मेजर टाइप में। तो आप सभी को पता है कि आरएनए जो होते हैं वो तीन तरह से हमें हमारे सामने आते हैं। पहला होता है एमआरएनए, दूसरा टीआरएनए, तीसरा rRNA. All three RNAs are needed to synthesize a protein in a cell. माने इन तीनों तरह की आरएनए की हमको ज़रूरत पड़ती है किस लिए? प्रोटीन सिंथेसिस का प्रोसेस करने के लिए। The mRNA provides the template. mRNA क्या करता है? एक टेम्पलेट हमको प्रोवाइड कराता है, जिसकी वजह से क्या होता है, प्रोटीन या एंजाइम का सिंथेसिस होता है। tRNA brings amino acid. tRNA क्या करता है? अमीनो एसिड को लाता है and reads the genetic code, और जेनेटिक कोड्स को पढ़ता भी है। मतलब यहाँ पे टीआरएनए क्या काम करता है? दो काम करता है, इसलिए टीआरएनए बहुत ज़्यादा उसका इंपॉर्टेंट रोल है। पहला जो टीआरएनए क्या करेगा, वो अमीनो एसिड को लाएगा, और दूसरा क्या करेगा, वो जेनेटिक फंक्शन सॉरी वो जेनेटिक कोड को वो रीड भी करता है, मतलब पढ़ता भी है और अमीनो एसिड को लाता भी है। R R N A play structural and catalytic role during translation. मतलब जो आर आर एन ए होता है उसी के द्वारा क्या होता है, प्रोटीन के निर्माण की प्रक्रिया को किया जाता है, क्योंकि जो आर आर एन ए होता है वो राइबोसोम के साथ अटैच होता है। There is a single DNA dependent RNA polymerase that catalyze transcription of all types of RNA in bacteria. एक एंजाइम है जिसका नाम है डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज, जिसकी वजह से क्या होता है, ये ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस होता है।
इससे पहले मैंने आपको पढ़ाया था रेप्लिकेशन। रेप्लिकेशन का प्रोसेस जो है वो किस एंजाइम की वजह से होता है, तो डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज, क्योंकि वहाँ पे डीएनए का ही फॉर्मेशन हो रहा था, क्योंकि यहाँ पे आरएनए का फॉर्मेशन हो रहा है, इसलिए यहाँ पे जो एंजाइम का नाम है वो क्या है, डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज। अब सबसे पहले ये प्रोसेस होता कैसे है, ये पहले पूरा प्रोसेस मैं आपको एक्सप्लेन करूँगी, फिर मैं आपको थ्योरी की चीज़ें बताऊँगी। सबसे पहला क्या होता है, ट्रांसक्रिप्शन में तीन मेजर स्टेप्स होते हैं। फर्स्ट स्टेप होता है इनिशिएशन, दूसरा स्टेप होता है elongation and third and last step होता है टर्मिनेशन। इनिशिएशन में क्या होता है, ये आरएनए पॉलीमरेज का फिगर है, डायग्राम है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, आरएनए पॉलीमरेज के साथ सिग्मा फैक्टर आके जुड़ जाता है। आरएनए पॉलीमरेज के साथ ये जो इस तरह से जो बना हुआ है ना, ये है आरएनए पॉलीमरेज, उसके साथ सिग्मा फैक्टर का जाके जुड़ना, उसके साथ क्या होता है, उसके अंदर इस तरह से सिग्मा फैक्टर जाके जुड़ जाता है। तो इसको हम बोलते हैं कि जो ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस है वो स्टार्ट हो गया, that means वो इनिशिएट हो गया, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, प्रमोटर रीजन है, ठीक है, क्योंकि दो रीजन होते हैं ना, पहला प्रमोटर, दूसरा होता है टर्मिनेटर। तो प्रमोटर रीजन पे आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम के साथ सिग्मा फैक्टर का जाके जुड़ना कहलाएगा इनिशिएशन। यहाँ पे ये दोनों तो हेलिकल रूप में है डीएनए के स्ट्रैंड, यहाँ पे मैंने अलग-अलग स्ट्रैंड को दिखाया है। तो यहाँ पे क्या स्थित है, प्रमोटर जीन, और यहाँ पे क्या है, टर्मिनेटर जीन स्थित है। इसमें अगर मैं आपसे पूछूं कि इसमें टेम्पलेट स्ट्रैंड और कोडिंग स्ट्रैंड कौन सा होगा, तो मैंने आपको बताया था चूंकि जो आरएनए का फॉर्मेशन होता है वो five prime to three prime होता है, तो that means जो थ्री प्राइम और फाइव प्राइम जो स्ट्रैंड होगा वही क्या होगा, टेम्पलेट होगा। और इसमें डीएनए का जो दूसरा स्ट्रैंड होगा five prime to three prime strand, ये क्या होगा, कोडिंग स्ट्रैंड होगा, ठीक है। उसके बाद दूसरा प्रोसेस होता है एलोंगेशन। जब आरएनए पॉलीमरेज जब अपना प्रोसेस शुरू करता है ट्रांसक्रिप्शन का, तो प्रोसेस शुरू करने के लिए, that means initiate करने के लिए सिग्मा फैक्टर की आवश्यकता है। लेकिन एक बार जब ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस जब स्टार्ट हो जाता है तो वहाँ से सिग्मा फैक्टर हट जाता है और अब केवल that means elongation का काम आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम के द्वारा किया जाता है। तो ये क्या है, ये वाला जो स्ट्रक्चर है वो है आरएनए पॉलीमरेज। आरएनए पॉलीमरेज के साथ ये छोटा सा जो है ये आरएनए है, ठीक है। एक छोटा सा आरएनए यहाँ पे क्या हो जाता है, आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम के साथ अटैच हो जाता है और डीएनए के टेम्पलेट स्ट्रैंड पर जो जो, आ, जो मतलब जो जो कोड्स लिखे रहते हैं वो आरएनए में क्या, आ, मतलब, आ, वो आपके आरएनए में वो आपके कॉपी होते रहते हैं। किस तरह से, जैसे अभी मैं आपको बताती हूँ।
फॉर एग्जाम्पल यह आपका डीएनए का स्ट्रैंड है और डीएनए के स्ट्रैंड पे लिखा है ए टी जी सी, ठीक है। और आरएनए पॉलीमरेज के साथ इस तरह से एक आरएनए यहाँ पे सिंथेसाइज हो रहा है। तो अब आरएनए इसके कॉम्प्लीमेंट्री यहाँ पे तैयार होगा, तो ए के कॉम्प्लीमेंट्री क्या होता है, टी होता है, लेकिन आरएनए है ना तो यहाँ पे हो जाएगा यू, टी का क्या होगा यहाँ पे ए, ठीक है, जी का सी और सी का ए। इस तरह से क्या होता है आरएनए का जो ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस है या आरएनए के सिंथेसिस का जो प्रोसेस है, मतलब आरएनए का तैयार होना, वो प्रोसेस यहाँ पे चलता रहता है। जब आरएनए का ट्रांसक्रिप्शन कंप्लीट हो जाता है तो क्या होता है, टर्मिनेशन की प्रक्रिया होती है। इसमें क्या होता है, जो आरएनए पॉलीमरेज होता है उसके साथ रो फैक्टर जाके अटैच हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे मैंने बनाया है रो फैक्टर जाके अटैच हो जाता है, ये बताता है कि ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस क्या हो गया, अब यहाँ पे ख़त्म हो गया। देखो ट्रांसक्रिप्शन जो होना होता है, जैसे कि जो रेप्लिकेशन होता है वो डीएनए के पूरे स्ट्रैंड का होता है, लेकिन जो ट्रांसक्रिप्शन होता है वो केवल एक डीएनए के सेगमेंट का होता है। तो डीएनए के जिस सेगमेंट का भी ट्रांसक्रिप्शन होना होता है उस पर्टिकुलर किसी सेगमेंट जहाँ पे प्रमोटर आके अटैच होता है वहाँ से ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस स्टार्ट होता है, और जहाँ पे टर्मिनेटर जुड़ा होता है वहाँ पे ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस ख़त्म हो जाता है। प्रमोटर रीजन पे आरएनए पॉलीमरेज के साथ सिग्मा फैक्टर जाके जुड़ जाता है जो कि प्रोसेस को इनिशिएट करता है, और जब प्रोसेस टर्मिनेट होने वाला होता है तो वहाँ पे रो फैक्टर जाके जुड़ जाता है। और जब ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस ख़त्म हो जाता है तो आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम से क्या हो जाता है, आरएनए अलग हो जाता है। ये एक्टिव आरएनए है और फुल्ली प्रोसेस्ड है, मतलब इसमें जो आरएनए बनता है उसको फर्दर प्रोसेसिंग की कोई आवश्यकता नहीं होती। तो I hope आपको ये पूरा डायग्राम समझ में आया होगा, ठीक है। यहाँ पे ये मैंने डबल हेलिक्स को करके दिखाया, यहाँ पे सिंगल है। देखो आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम है, यहाँ से क्या हो रहा है आपका ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस स्टार्ट हो रहा है। तो पहले स्टार्ट करने के लिए सिग्मा फैक्टर चाहिए, लेकिन जैसे ही ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा तो फिर सिग्मा फैक्टर वहाँ से हट जाता है, तब केवल आरएनए पॉलीमरेज वहाँ पे रहता है। और आरएनए पॉलीमरेज ही क्या करता है, उस डीएनए सेगमेंट के हेलिक्स को खोलता है, मतलब एक डीएनए बबल का निर्माण करता है और ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस वो करता जाता है। और जब टर्मिनेशन का टाइम आता है तो वहाँ पे जाके रो फैक्टर जाके अटैच हो जाता है किसके साथ, आरएनए पॉलीमरेज के साथ, और आरएनए फुल्ली प्रोसेस्ड और आरएनए होता है जो कि क्या हो जाता है, टर्मिनेशन के प्रोसेस के बाद वहाँ से डिटैच हो जाता है। अब हम पढ़ते हैं इसकी थ्योरी के बारे में। थ्योरी में चीज़ें क्या लिखी हुई हैं, आरएनए पॉलीमरेज प्रमोटर से जुड़कर ट्रांसक्रिप्शन की शुरुआत करते हैं, ठीक है। प्रमोटर मतलब क्या है, सिग्मा फैक्टर की बात हो रही है। It uses nucleoside triphosphate as substrate and polymerizes in a template dependent fashion following the rule of complementarity. मतलब अब ये यूज़ क्या करता है, देखो यहाँ पे क्या जोड़ना है, यहाँ पे आपका ए टी जी सी इन सबको जोड़ना है, टी नहीं होगा यू होगा। तो इसके लिए केवल नाइट्रोजनस बेसिस ही तो यहाँ पे नहीं चाहिए, यहाँ पे आपका नाइट्रोजनस बेस भी चाहिए प्लस शुगर भी चाहिए, इन दोनों को मिला के न्यूक्लियोसाइड बोलते हैं। और ट्राईफॉस्फेट, ट्राईफॉस्फेट का मतलब ये, ये है कि यहाँ पे एक फॉस्फेट तो इसके साथ जाके अटैच हो जाएगा और बना देगा न्यूक्लियोटाइड, और दो जो फॉस्फेट होगा वो एनर्जी भी तो चाहिए ना जुड़ने के लिए, तो एनर्जी को प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि रेप्लिकेशन के प्रोसेस में होता है। यह कुंडली हेलिक्स को आगे खुलने व उसकी दीर्घीकरण एलोंगेशन में सहायता करते हैं। जो आरएनए पॉलीमरेज होता है वो हेलिक्स को खोलते हैं, जिसके वजह से क्या होता है, एलोंगेशन का प्रोसेस होता है। केवल एक छोटी लंबाई वाला आरएनए, मतलब छोटा सा आरएनए क्या होता है, आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम से जुड़ता है। जब आरएनए पॉलीमरेज टर्मिनेटर रीजन पर पहुँच जाता है तब नवनिर्मित आरएनए व आरएनए पॉलीमरेज अलग हो जाता है। मतलब जब आरएनए पॉलीमरेज टर्मिनेटर रीजन पे पहुँच जाएगा तब क्या होगा, जो नवनिर्मित आरएनए है वो आरएनए पॉलीमरेज एक दूसरे से अलग हो जाएगा। इसके परिणाम स्वरूप ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस समापन हो जाता है। RNA polymerase is only capable of catalysing the process of elongation. RNA polymerase जो है वो केवल और केवल एलोंगेशन के प्रोसेस के लिए ही कैपेबल है, ठीक है। वो इनिशिएशन एंड टर्मिनेशन नहीं कर सकता है। इनिशिएशन करने के लिए उसके साथ जब जाके सिग्मा फैक्टर जुड़ता है तो प्रोसेस इनिशिएट होता है, और टर्मिनेट करने के लिए वहाँ पे रो फैक्टर जुड़ता है, तब क्या होता है, ट्रांसक्रिप्शन का अंत हो जाता है। अनुलेखन मतलब ट्रांसक्रिप्शन की शुरुआत पॉलीमरेज के जुड़ने व उसकी विशिष्टता में परिवर्तन के साथ होती है, जिससे या तो इनिशिएट या टर्मिनेट होता है। मतलब जो आरएनए पॉलीमरेज होता है, अगर उसके साथ जब तक सिग्मा फैक्टर आके जब तक नहीं जुड़ेगा तब तक क्या होगा, ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस स्टार्ट नहीं हो पाएगा। आरएनए पॉलीमरेज के साथ सिग्मा फैक्टर के जुड़ने से उसमें आरएनए पॉलीमरेज में कुछ जो उसके स्ट्रक्चर में कुछ चेंजेस हो जाते हैं जो कि प्रोसेस को इनिशिएट करता है। इसी तरह से जब प्रोसेस को, को टर्मिनेट करना होता है, मतलब जब उसको समापन करना होता है, तो आरएनए पॉलीमरेज तब तक प्रोसेस को समाप्त नहीं कर पाएगा जब तक उसके साथ टर्मिनेटर फैक्टर आके, मतलब रो फैक्टर आके ना जुड़े, ठीक है। In bacteria since the mRNA does not require any processing to become active and also since transcription and translation takes place in a same compartment, there is no separation of cytosol and nucleus in the bacteria. Many times the translation can begin much before the mRNA is fully transcribed.
इसका मतलब यहाँ पे क्या हुआ कि जो ट्रांसक्रिप्शन का जो प्रोसेस है वो क्या होता है, हम बात कर रहे हैं यहाँ पे प्रोकैरियोट्स में ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस कैसे होता है। तो इन बैक्टीरिया में जो आरएनए हमको मिलता है उसमें इंट्रॉन और एक्सॉन नहीं होते हैं, वो फुल्ली सिंथेसाइज्ड मतलब पूरा अच्छे तरह से डेवलप्ड आरएनए हमको मिलता है। यूकैरियोटिक में जब मैं आपको बताऊंगी तो उसमें फुल्ली मैच्योर या फुल्ली एक्टिव आरएनए हमें नहीं मिलता है। और चूंकि इसमें क्या होता है, इसमें आपका कोई न्यूक्लियर मेम्ब्रेन उपस्थित नहीं रहता है प्रोकैरियोटिक सेल में, तो कभी-कभी क्या होता है कि ट्रांसक्रिप्शन एंड ट्रांसलेशन का जो प्रोसेस होता है वो एक ही साथ स्टार्ट हो जाता है। फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ पे लिखा है ना कि translation and transcription can be coupled in bacteria, मतलब देखो यहाँ पे सपोज करो कि इतने आरएनए का फॉर्मेशन आपका, मतलब देखो इतने आरएनए के यहाँ से यहाँ तक आरएनए का फॉर्मेशन हो चुका है, तो अब यहाँ से जो आरएनए आपका बना है यहाँ पे ये आपका ट्रांसलेशन भी हो सकता है स्टार्ट हो जाए, मतलब जैसे जैसे आरएनए का फॉर्मेशन होकर वो बाहर निकलता जाता है, खुलता जाता है, तो उसी के साथ साथ ट्रांसलेशन का भी प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। क्यों? क्योंकि एक फुल्ली डेवलप्ड न्यूक्लियस मौजूद नहीं होता है प्रोकैरियोटिक सेल में। तो आई होप आपको ट्रांसक्रिप्शन इन prokaryotes अच्छे से समझ में आया होगा। कोई भी अगर डाउट है तो उसको प्लीज़ नोट करते रहना और कल उसको क्लास के दौरान पूरा आपको क्लियर कर दिया जाएगा। Thank you.